SEEMA HAIDER दोबारा से प्रेग्नेंट हो गई हैं।
प्रेग्नेंट हो गई है।
पूजा, ये तो मेरा किसना है पूजा।
अरे किसी का भी हो है तो सीमा का ना।
अगर वो वापसी आती है उसको वही मोहब्बत मिलेगी यहाँ पे?
मोहब्बत देंगे उनको।
मोहब्बत देंगे आप?
हाँ बिल्कुल।
शातिर लड़की।
शातिर लड़की।
जी हाँ, शातिर लड़की है।
मौजूद हूँ इस वक्त सीमा के घर के बाहर। ये घर की चौखट आज भी तुम्हारी मुंतज़िर है सीमा। देख लो गेट खुला हुआ है, पहले भी ये खुला रहता था जब सीमा यहाँ रहती थी, जिसका दिल चाहता था अंदर घुस जाता था। सीमा की कोख में जो बच्चा जन्म दे रहा है, पूरा पाकिस्तान चाहता है कि वो बच्चे को लेके सीमा पाकिस्तान आ जाए।
घर में पड़ोसी के लल्ला हो गया।
सर अस्सलाम वालेकुम।
वालेकुम सलाम।
कैसे हैं आप?
ठीक ठाक, अल्लाह का शुक्र।
सर सीमा हमारी भाभी जो यहीं रहती थी वो इंडिया चले गई थी, पता होगा आपको?
जी जी वो पता है।
तो आप ये बताएं, अगर वो अभी वापस आ जाती हैं तो आप लोग उनको अपनाएंगे?
अभी उसके बच्चे चाहे भाई, वो अभी किस काम की है?
नहीं, अभी भी हैं काम की।
नहीं है किसी जो अपना ईमान छोड़ के चले गए, किस काम की अभी?
बाकी उनका तो कसूर नहीं है, वो तो मासूम बच्चे थे, उसको तो अपने माँ बरगला के ले गई साथ में।
और अभी एक और मासूम आ रहा है, सुना है आपने?
कौन सा मासूम आ रहा है अभी?
अभी एक और मासूम आ रहा है, बहुत वायरल चल रही है वीडियो, SEEMA HAIDER दोबारा से प्रेग्नेंट हो गई है।
प्रेग्नेंट हो गई है दोबारा से? यार मार दिया उसने तो।
नहीं, बात सच है, अगर वो उसको भी लेकर आती हैं पाकिस्तान, वो नन्ही सी जान को आप लोग अपनाएंगे?
नहीं, वो तो हमारा तो नहीं है, तो हम उसको यहाँ क्यों अपनाए? वो तो इंडिया का है ना, वो हम हम उसको नहीं अपनाएंगे।
बेटा रश नहीं लगाओ ना, ऐसे अच्छा नहीं लगता यार।
हाँ, इंडिया वाले बेइज्जती करते हैं।
वही तो यार।
नंगी नाच रही है, वो अभी किस काम की है?
हाँ, डांस सीमा ने वहाँ पे जाके शुरू कर दी है, और यहाँ पे वो शलवार कमीज में रहती थी, वहाँ पे उन्होंने जाके साड़ी पहनना शुरू कर
साड़ी पहन दी, अभी किसी काम की है? अभी तो उसके बच्चे काम के हैं बस।
हाँ।
अगर वो आना चाहती है तो अपने बच्चे भेज दे बस।
आपको सिर्फ बच्चे चाहिए?
बच्चे चाहिए।
तो ये पता चला है अभी SEEMA HAIDER जो है वो प्रेग्नेंट हो गई हैं।
अच्छा, माशाल्लाह माशाल्लाह, ये तो बड़ी खुशी की बात है भाई।
आपके इलाके में यहाँ पे SEEMA HAIDER रहती थी जो कि इंडिया चले गई छः महीने पहले।
जी जी बिल्कुल।
कभी उन्होंने आपकी दुकान से आके पानी खरीदा?
जी नहीं।
SEEMA HAIDER को वापसी पाकिस्तान आना चाहिए?
नहीं आना चाहिए। क्यों आना चाहिए? वो तो उसने तो इस्लाम भी छोड़ दिया।
अगर वो वापसी आके इस्लाम कबूल कर लेती हैं
तो फिर तो उसको एक मौका देना चाहिए।
एक मौका देना
चाहिए। अभी जो है एक और बच्चा भी आ रहा है।
आ रहा है, वो अब भी इंडिया का है।
वो किसका है, हैदर का है या सचिन का है?
सज्जन का है वो।
सज्जन नहीं, सचिन।
सज्जन।
पूजा, ये तो मेरा किसना है पूजा। हाँ।
अरे किसी का भी हो है तो सीमा का ना, किसी का भी हो, आ रहा तो सीमा के उससे है ना।
डिलीवरी वहीं से हो रही है।
अरे माशाल्लाह माशाल्लाह।
नहीं, अभी किसी काम की, अभी आप उसने अपना हर चीज़ ईमान हर चीज़ भेज दिया ना। अभी वो इधर बंद कपड़ों में घूम रही थी, उधर नंगे कपड़ों में घूम रही है।
नहीं नहीं, नंगी नहीं घूम रही, कपड़ों में है, लेकिन छोटे कपड़े हैं।
वही साड़ी है ना, साड़ी है, आधा जिस्म दिख रहा है, आधा पहन रहा है।
लेकिन अब सीमा हैदर छह महीने बाद वापस पाकिस्तान आ रही हैं।
आ रही है पाकिस्तान। ये तो
ये सुन के कैसा लगा है आपको?
बड़ा मजा आ गया सुन के तो। फिर
अगर वो वापसी आती है उसको वही मोहब्बत मिलेगी यहाँ पे?
हमारी तो ये है ख्वाहिश, हम मोहब्बत देंगे उनको, हाँ बिल्कुल।
मोहब्बत देंगे आप? और वो जो उनके बच्चे हैं उनको
वो भी हमारे बच्चे, अगर पाकिस्तानी बच्चे हैं तो हमारे बच्चे हैं वो।
कत्ल कर देना चाहिए।
कत्ल करना
सीमा को, लेकिन सीमा को कैसे कत्ल करें क्योंकि सीमा इस वक्त प्रेग्नेंट है, सुना होगा आप लोगों ने।
जी जी, फिर छोड़ देना चाहिए जब तक सज़ा काटनी चाहिए।
जी। सजा काट के फिर छोड़ना।
मतलब अगर सीमा आए तो उसको क्या जेल में डाल दें?
जी जी बिल्कुल।
यहाँ पे जब सीमा रहती थी तो उसकी यहाँ पे इज्जत कैसी थी?
माशाल्लाह सही थी।
उनके बड़े भाई बैठे हैं, उनके बड़े भाई हैं।
सी, सीमा हैदर के बड़े भाई भी हैं यहाँ पे।
जी जी,
अस्सलाम वालेकुम। लेकिन देखा जाए तो सीमा में इतना दिमाग है, इन्हीं रोडों पे वो चलती थी और आज इंडिया के रोडों पे चल रही है वो। कितनी बड़ी बात।
ये तो भाई गलत बात है, बहुत शातिर है।
क्या कह रहे शातिर लड़की।
हैं? बहुत शातिर है,
शातिर लड़की
जी हाँ, शातिर लड़की है।
सीमा अगर इस वक्त आपको देख रही है, कुछ कहना चाहेंगे आप? पूरा अभी इस वक्त इंडियन मीडिया आपको देख रहा है, कुछ कहना चाहेंगे आप, क्योंकि आप सीमा के इलाके में रहते हैं?
बिल्कुल।
कहें सामने देख के।
बोलो बोलो बोलो। सीमा को इधर नहीं आना चाहिए।
तुम तो चुप करो अंकल, आप बोले।
हम तो बोले भाई आ जाए हमारे।
आ जाओ सीमा, आ जाओ। यहाँ पे लोग अब भी परेशान हैं।
बिल्कुल सही बात
है।
नहीं आने देंगे हम पाकिस्तान में।
सर हमारी सीमा भाभी छह महीने पहले इंडिया चले गई थी।
जी जी।
अब सुनने में आ रहा है कि वो वापस आ रही हैं।
जी जी, अच्छी बात है।
हैदर भाई ने यहाँ पे केस किया था कि मेरी बीवी मुझे चाहिए और मुझे मेरे बच्चे चाहिए, तो अगर वो वापसी आती हैं तो क्या हम पाकिस्तानी अपनाएंगे उनको?
क्यों नहीं अपनाएंगे भाई, मुसलमान है वो, आए तो अच्छी बात है, ये उसको अपनाने की अच्छी बात है। वो वहाँ क्या क्या करेगी, उसकी बच्चों का मुस्तकबिल है, वहाँ पे ख़राब हो जाएगा।
सचिन से शादी करने से अच्छा आपसे कर लेती।
वो किसी मुसलमान से दबा लेती सही थी।
और उसको कहे कि बच्चे वापस कर दे।
सीमा बच्चे चाहिए पाकिस्तान
वाले बच्चे हैं वो बच्चे वापस कर देंगे।
सीमा सीमा हमें हैदर के बच्चे चाहिए, बाकी नहीं चाहिए।
बच्चा वापस कर दे।
हाँ सर आप कैसे हैं?
अल्हम्दुलिल्लाह।
सीमा कह रही है कि हैदर मुझे प्यार ही नहीं करता था।
भाई प्यार नहीं करता तो पहले शादी क्यों की सीमा ने? पहले उससे शादी की, बच्चे पैदा किया, अब वो बोल रहा है कि मेरे से प्यार नहीं करता है, यूं नहीं करता, ये तो गलत बात है ना।
यहाँ पाकिस्तान वापसी आना चाहिए सीमा को?
अरे क्यों नहीं आना चाहिए भाईजान, पहला हक तो हमारा है उन पे।
नहीं नहीं, वो ये कह रही है कि पाकिस्तान से मुझे वो मोहब्बत नहीं मिल रही थी जो इंडिया में मिली है।
अरे क्यों नहीं मिल रही मोहब्बत, तो यहाँ बहुत है।
इंशाअल्लाह आपको इज्जत मिलेगी यहाँ पे, जितनी इज्जत आपको इंडिया में नहीं मिलेगी उतनी इज्जत आपको यहाँ पाकिस्तान में मिलेगी।
हैदर आज भी तुम्हारा इंतजार कर रहा है।
आज भी इंतजार हम भी कर रहे हैं, हैदर नहीं हम आएंगे हमारे पड़ोस में तो हमारे को खुशी लगेगी ना।
आप क्यों कर रहे हैं? अब तक की जानकारी से पता चला है कि सीमा हैदर को छुपन छुपाई खेलने का बहुत शौक था। कभी वो इस घर में छुपती थी, कभी वो इस घर में छुपती थी तो उस घर से निकलती थी। और ये वो वाहिद घर है जिस घर में सीमा जाके छुपती थी तो अगले दिन निकलती थी। भाग भाग अंकल, आगे भाग भाग।
मोहब्बत तो हम इतनी देते हैं उसको, लेकिन मोहब्बत उसको राज नहीं आ रही है हमारी।
आप जानते थे उनको?
अब वो आएंगी, हम उनके साथ बैठक लगाएंगे, बैठेंगे इंशाल्लाह, एक दो घंटे गपशप करेंगे, उनसे मालूमात करेंगे आप किस तरह की मोहब्बत चाहती है हम।
सर आप भी चाहते हैं सीमा वापस आए?
बिल्कुल नहीं चाहते हम तो।
आप नहीं चाहते, जो एक बार चले गई वो चले गई।
चले गई बिल्कुल।
ये कहते हैं कि गोरी रंगत में वफा नहीं होती।
हाँ, नहीं।
हैदर वहाँ पे सऊदीया में उसके लिए मजदूरी कर रहा
मजदूरी कर रहा। इधर वो हर चीज उसके पास, इधर प्लाट था बेटा बाद में।
अच्छा, प्लॉट भी था
जी, वो भेज के हर चीज चली गई।
आज मैं मौजूद हूँ सीमा के उस इलाके में जहाँ से सीमा सामने से वाइपर खरीदती थी, इस दुकान से आके प्लेट्स खरीदती थी, दही वगैरह सब यहीं से लेती थी। सीमा ने हैदर को छोड़ा, पाकिस्तान छोड़ा, तो क्या वो सचिन से वफा निभाएगी?
मेरे को तो नहीं लगता है भाई उससे वफा नहीं, और वो कोई और मिल गया तो उसके साथ भी भाग जाएगी।
सचिन को भी छोड़ देगी
वो तो है।
लेकिन जो बात है है खूबसूरत
भाई, है तो खूबसूरत, लेकिन अब खूबसूरती अच्छी नहीं है ना।
सीमा को कोई मैसेज देना चाहते हैं आप? अभी वो आपको देख रही है और आप उनके इलाके में रहते हैं जिस गलियों में सीमा भागती थी, कुछ कहना चाहेंगे आप?
जी, मैं ये कहना चाहता हूँ, अपना ईमान छोड़ के क्यों चली गई? इधर पाकिस्तान में क्या कमी थी आपको? अभी उधर है, आप मर जाओ।
तो आप लोग देख सकते हैं कि इस वक्त सीमा के इलाके वालों में क्या तासुरात हैं सीमा को लेके। वो कह रहे हैं कि सीमा अगर यहाँ पर आई तो कोई कह रहा है कि उसको जेल में डाल देंगे, कोई कह रहा है कि उसको मार देंगे, तो कोई कह रहा है कि वो जासूस है।
जी, ये भी हो सकता है, एजेंडा हो सकता है इंडिया का।
तो आप लोगों के दिल में इस वक्त सीमा की कोई जगह नहीं?
नहीं, कोई जगह नहीं है।
चले, अपना ख्याल रखिएगा।